Welcome friends, जैसा कि आप लोगों को हम बहुत बार बता चुके हैं कि अब की बार हम अगर घर चलेंगे तो आपको अपना बचपन का School दिखाएंगे। और इस समय हम School में ही हैं, लेकिन आपको यकीन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर जो आप दृश्य देख रहे हैं कुछ हटके है। आज से लगभग छः से सात साल पहले यहाँ पर School हुआ करता था और यहाँ पूरे एरिया में सबसे ज़्यादा बच्चे यहाँ पर होते थे, क्योंकि यहाँ की खासियत कुछ ऐसी ही थी कि यहाँ पढ़ाई भी जम के होती थी, कुटाई भी जम के होती थी। और फीस जो होती थी मात्र पंद्रह रुपये प्रति महीना लगभग, जहाँ तक हम जानते हैं तब थी, यानी कि समझ लीजिए कि आपका डेढ़ सौ से दो सौ के आसपास पूरा साल बीत जाता था। और उसमें भी जब दादी जमा करने आती थी तो सर जी से थोड़ा झिकझिक करके अगर डेढ़ सौ होता था तो दस रुपये कम ही करवा लेती थी। इतना ही नहीं, यहाँ की और बहुत बड़ी विशेषताएं थी जो कि वक्त के साथ काफ़ी कुछ बदल चुका है। और जो आप इधर साइड झाड़ी देख रहे हैं, यहाँ पर इतना साफ़ सफाई होता था कि पेड़ में एक भी फल भी नहीं बचते थे। मतलब जो भी घास फूस आप देख रहे हैं कुछ भी नहीं होता था। क्यों? क्योंकि आप सोचिए जहाँ पर लोग जाने आने लगते हैं रास्ता बन जाता है, तो यहाँ पर 200 से 300 बच्चे अगर दिन भर दौड़ लगाते थे तो यहाँ पर एक ना घास फूस होता था ना पत्ती होता था। इधर पेड़ में दिखाइए तो जो ये पेड़ आप देख रहे हैं सामने, इसमें से बहुत सारी पत्तियाँ गिरती हैं। तो ये पत्तियाँ क्या होती थी, जब बच्चे पढ़ने आते थे, बच्चे मतलब हम लोग आते थे, तो सबसे पहले पत्ती बिनाई जाती थी। मतलब एक एक पत्ती उठा उठा करके गड्ढे में ले जाके फेंको, और जो सर लोग थे वो लोग देखते थे कौन बिन रहा है कौन नहीं बिन रहा है। जो नहीं बिनता था उसको बहुत पिटाई होती थी, फिर दोबारा उससे पत्ती के बाद घास भी उचड़वाई जाती थी। और इतना ही नहीं, कभी-कभी ऐसा भी होता था जब अगर कोई भी मतलब अ, काम सही से नहीं कर रहा है या पढ़ लिख नहीं रहा है तो उसको सज़ा के रूप में भी पत्ती बिनने की सज़ा मिलती थी। मतलब पूरे बगीचा की पत्ती बिनना पड़ता था। अगर कभी-कभी सर लोग गुस्सा हो जाते थे तो क्या करते थे कि चलो आज पूरे बगीचा की पत्ती बिनोगे। तो मतलब ये सारी बातें हैं जो कि आप लोगों को बड़ा अजीब से लग रही होंगी, लेकिन हम लोगों ने किया है। और जो इसको दिखाइए, ये जो आप देख रहे हैं सरकड़, ऐसे ही होना चाहिए। इसमें जो डंडे होते हैं इससे मार पड़ती थी विशेष रूप से, और इतना मार पड़ती थी कि दिमाग और बुद्धि दोनों चलने लगता था। बाकी आपको बता दें कि यहाँ पर जो भी हम बताने वाले थे मुख्य बातें, इस School का नाम था विंध्यवासिनी बाल विद्या मंदिर और कक्षा आठ तक होता था। अब वक्त के साथ यहाँ पर सब कुछ बदल चुका है। यहाँ पर आप देख रहे हैं दो पेड़ हैं, इनके नीचे हम लोग आकर के पढ़ते थे। और इतना ही नहीं, पढ़ने के साथ साथ में यहाँ पर और भी बहुत सी चीज़ें थी जो कि मतलब खेल कूद का भी प्रोग्राम होता था। इन पेड़ों पर सिया डंडी आपने नाम सुना है? बताइएगा कौन कौन खेला हुआ है। तो और यहाँ सामने जो है उधर साइड में यहाँ पर एक पेड़ था जिसका नाम दहियवा था। और इधर साइड में जहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ा नीम का पेड़ था। यहाँ पर हम लोग इंग्लिश की क्लास पढ़ते थे और साइंस वगैरह की क्लास उस पेड़ के नीचे लगभग होती थी। आप लोगों को विश्वास नहीं हो रहा होगा कि ये सब School था कभी। जी हाँ, आज से लगभग छः से सात साल पहले यानी कि 2012-11 में बहुत अच्छा School यहाँ पे चलता था। उसके बाद फिर आप लोग सोच रहे होंगे ऐसा क्यों हो गया अचानक। आइए आपको दिखाते हैं ऐसा क्या हुआ। जो आप इधर साइड देख रहे हैं, आप जानते हैं कि लोगों की बदलती दिनचर्या और कुछ चेंजिंग के साथ साथ सब कुछ बदल रहा है। तो अब जो ये School चलता था वो हम लोग का मतलब गांव का ही बगीचा था, तो सब लोग के मिली मतलब सहयोग से चलता था। उसके बाद लोगों की ज़रूरतें बढ़ने लगी और School से काफ़ी हम लोग का नुकसान भी होता था। नुकसान मतलब ये होता था, आप लोग सोच रहे होंगे क्या नुकसान होता था, जैसे कि जो गांव की मतलब बगीचा है, बगिया है, वहाँ पर पहला नंबर तो कोई फल नहीं बचता था। और दूसरा नंबर जो अगल बगल के खेत थे उसमें जो खाने पीने की चीज़ें होती थी मतलब बोया जाता था, तो उसको बच्चे किसी न किसी तरह से मतलब चाहे जितना भी पाबंदी रहे School में, लेकिन जब इंटरवल होता था दोपहर में चालीस मिनट का, तो जा कर के वो बहुत नुकसान करते थे। और उसके बाद गार्जियन जो है शिकायत लेके आते थे School में, फिर मार भी पड़ती थी, मुर्गा भी बनाया जाता था और बहुत सारी सज़ा मिलती थी। लेकिन फिर भी कहते हैं बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। और फिर उसके बाद अब यहाँ पर पोल्ट्री फार्म बन चुका है, यानी कि मुर्गी पालन, कुछ यहाँ पर बिजनेस और उद्योग लग चुके हैं। बाकी यहाँ पर सामने एक पेड़ था जो कि कट चुका है, आप देख रहे होंगे काफ़ी सरपत दिख रहा है। और जो ये पेड़ आप सामने देख रहे हैं, इसी पेड़ जैसा बिल्कुल सेम टू सेम था, इतना मोटा सा। यानी कि अब ये सब आप सोच सकते हैं, इन सब पेड़ों को तैयार करने में लगभग सैकड़ों साल लग जाते हैं। और यहाँ की विशेषता थी कि यहाँ पर लोग टाट पट्टी लेकर आके बैठते थे और बाकी जो है टाट पट्टी के साथ साथ कुछ लोग बोरी भी लेकर के आते थे, आप जानते होंगे जिसमें सीमेंट वगैरह रखा जाता है। तो अब आपको कुछ और जानकारी बताएंगे राहुल और श्याम बहादुर भी हमारे साथ हैं, दो तीन लोग हैं, तो आइए आपको दिखाते हैं।
हाय गाइस, मेरा नाम राहुल। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पहले School था।
हाँ, तो राहुल जी सबसे पहले आप ये बताएंगे आ, कि यहाँ पर जो पेड़ देख रहे हैं, क्या यहाँ पर अगल बगल में कोई और पेड़ था?
जी। जी हाँ, पहले एक बड़हर जानते हैं आप लोग? बड़हर का पेड़ था, इसमें बहुत सारे बहुत बड़ा पेड़ था यहाँ, जैसे आपको दिखाया जा रहा है कैमरे में, यहाँ आपको कुछ नहीं है, कट चुका है पेड़। लोगों की
और ये जो यहाँ पर काफ़ी दिख रहा है कूड़ा करकट, ये सब
यहाँ पहले की जैसे कि प्रिंसिपल जी थे वो बढ़िया मतलब बहुत अच्छा स्वच्छता का ध्यान रखते थे। जैसे कि आज आजकल नरेंद्र मोदी वो चला रहे हैं, अभियान चला रहे हैं। जैसे कि यहाँ पहले पत्ती एक पत्ती नहीं दिखती थी यहाँ कूड़े के रूप में, मतलब इसको प्रिंसिपल इतना साफ़ सफाई करवा साफ़ सफाई करवाते थे।
और School का जो ऑफिस था वो शायद यहाँ कहीं था आगे।
जी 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 यहाँ पहले ऑफिस था जैसे कि आप वो बरसात वरसात के मौसम में ढह गया है।
मतलब वो कैसा होता था, यानी कि पक्का होता था या फिर छप्पर सीमेंट, मतलब किस टाइप का होता
जी जैसा कि आप देख रहे हैं पहले यहाँ मतलब गाँव के एरिया में पहले छप्पर रहता था। सरपत के मतलब यहाँ देख रहे हैं सरपत सरपत के काट के मतलब छप्पर बनाया जाता था।
और जो स्कूल की बिल्डिंग थी उसके रूप में क्या था यहाँ पर, मतलब जहाँ पर बच्चे बैठते थे स्कूल में?
जी। पहले टाटपट्टी में बैठा जाता जैसे बोरी कुछ लोग अपनी पर्सनल जैसे बोरी लेके आते थे बैठने के लिए। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ मतलब एक निश्चित जगह मतलब जहाँ छाया देखकर गर्मी के मौसम में बैठाया जाता था जैसे वहाँ देख रहे हैं कि वहाँ पेड़ पेड़ तक वहाँ बच्चे बैठते थे वहाँ टीचर कुर्सी लगा के पढ़ाते थे।
हाय गाइस मैं श्याम बहादुर यादव।
आ, तो दोस्तों चलिए आपको दिखाते हैं अभी श्याम बहादुर जी के साथ में कि यहाँ पर जो स्कूल का कुछ पार्ट है इधर साइड भी चलता था और लोग यहाँ पर आ, पढ़ते थे और भी मतलब ये बगीचा भी था एक प्रकार से, जो कि आप सरपत सरपत देख रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे आम वगैरह के पेड़ भी होते थे और एक बार यहाँ पर खुदाई करवा दिया गया था। हाँ तो श्याम बहादुर जी, सबसे पहले आप ये बताइए कि यहाँ पर जो मतलब स्थिति आप देख रहे हैं ये सब पहले कैसे था? ऐसे ही कुछ घास फूस हुआ करता था या मतलब लोग कैसे यहाँ बैठते थे, किस पर बैठते थे और कैसे पढ़ाई का कार्य होता था?
यहाँ बहुत चेंज हो गया है, बहुत बहुत दिनों पहले की बात है। स्कूल पहले चलता था यहाँ तो अब तो नहीं चलता यहाँ, बहुत दिन हो गया बंद हुआ। यहाँ कुल बहुत साफ़ सुथरा रहता था, यहाँ हम लोग बैठते थे, पढ़ते थे यहाँ। जैसे कि यहाँ अब तो घास फूस जम गया है, पेड़ जम गया है। तो यहाँ जो ये दिख रहा है, यहाँ हम लोग बोरी लेकर आते थे, बैठते थे यहाँ, पढ़ते थे गर्मियों के दिनों में। हवा चलती थी, बहुत ठंडक महसूस होता था। ये अब पूरा झाड़ जंगल हो गया है। तो अब तो नहीं, बहुत दिन पहले की बात है।
लगभग कितना साल की बात होगी?
लमसम छः सात साल पहले की बात है, जब यहाँ हम लोग पढ़ते थे।
कौन सा साल रहा होगा मतलब?
अरे दो हज़ार दस ग्यारह की बात है। तो यहाँ।
हाँ तो 2010-11 में जो है यहाँ बहुत अच्छा स्कूल चलता था और उसके बाद में काफ़ी कुछ बदल चुका है। जो आप पेड़ देख रहे हैं ये भी लगभग जाने वाला है, क्योंकि जो प्राकृतिक संसाधन है वो इंसानों के द्वारा खुद ही ख़त्म कर दिए जा रहे हैं। आप देख रहे होंगे ये लगभग सूखने वाला है। वैसे तो फिलहाल कुछ पेड़ों की आयु पूरा हो जाती है तब सूखते हैं और कुछ जो है हम लोगों की कमी की वजह से सूख जाते हैं।
दूसरी बात, आप देख रहे होंगे गांव की जो हालात है अभी तो हम आपको यहाँ पर फ़िलहाल प्रेजेंट टाइम में नहीं दिखा सकते हैं। यानी कि जितने भी घर होंगे, और चाहे किसी के दरवाजे पर बल्ब लगा हो, चाहे जहाँ लगा हो, हर एक बल्ब लगभग सौ वाट का होगा और वो ना तो दिन में बंद होता ना रात में बंद होता है। सबसे बड़ी खासियत ये है जो हम अपने आसपास माहौल में देख पा रहे हैं, जिन लोगों के यहाँ समरसेबल लगा हुआ है, उनका चाहे कि पानी का किसी काम हो या ना हो, हर किसी के यहाँ वो लगभग हर टाइम चलता रहता है, मतलब कभी बंद नहीं होता है। ये सब सोचने वाली बात है, क्योंकि धरती पर मात्र तीन परसेंट जो जल है वो पीने योग्य है और तीन परसेंट में से जो ज़ीरो पॉइंट सिक्स पॉइंट, माफ़ करिएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स जो परसेंट जल है वो सिर्फ और सिर्फ आपके जो ट्यूबवेल और नल के माध्यम से निकाला जाता है। बाकी जो टू पॉइंट फोर परसेंट जल है, यानी तीन परसेंट में, वो ग्लेशियरों वगैरह में भरा हुआ है, जिसे आप डायरेक्ट नहीं पा सकते हैं। तो पीने वाला जल इतना कम होने के बावजूद भी लोग उसी पीने वाले जल से क्या-क्या करते हैं, कार धुलते हैं, अपना सिंचाई करते हैं, बहुत सारे काम करते हैं। तो कुछ काम तो ज़रूरी होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे काम भी होते हैं जिनकी कोई मतलब नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि किसी जगह पर कुछ ऐसा पानी बहता रहता है, हर टाइम निकलता रहता है, जिसका कोई मतलब नहीं होता है। हमने आपको प्रयागराज का कुछ दृश्य दिखाया था, जहाँ पर कुछ ऐसे आपको नल और टोटी दिखाया था, जहाँ पर लगभग चौबीस घंटे पानी बहता रहता है, उसका कोई प्रबंधन ना तो ये जल विभाग वाले करते हैं अधिकारी और ना ही कोई आम जनता करती है। जब वहाँ पर एक दिन हम रिपोर्ट करने के लिए पहुँचे तो वहाँ पर जो मौजूद स्थानीय लोग थे उन्होंने कहा कि भैया यहाँ पर जो आसपास के लोग हैं इसमें से पानी भरते हैं, अगर ये बंद हो जाता है तो काफ़ी परेशानी होती है और वो कई बार उसको लगवा चुके हैं, बनवा चुके हैं, लेकिन फिर भी वो समस्या दूर नहीं होती है। तो श्याम बहादुर जी बताइए, आप यहाँ पर जो ये पेड़ दिख रहा है किस चीज़ का पेड़ है और क्या इसकी विशेषता है कुछ यहाँ पर स्कूल से जुड़ी हुई?
जैसे कि आप देख रहे हैं ये बड़हर का पेड़ है, तो इसमें बड़हर फरता था जिस जिसको हम लोग खाते थे लंच।
देखिए यहाँ एक दादाजी आ गए हैं, ये भी काफ़ी कुछ जानते हैं इसके बारे में। दादाजी बताइए आपका क्या नाम है?
भगवती प्रसाद।
भगवती प्रसाद। और आप बताइए कि यहाँ पर पहले एक स्कूल था, स्कूल के बारे में कुछ पता है आपको?
हाँ और स्कूल रहा है पर।
हाँ, तो मतलब कितना दिन पहले?
अरे दो तीन साल भर उखड़े।
हाँ, तो कुछ सुविधा उविधा रही स्कूल से?
हाँ। हाँ हाँ।
हम्म।
हाँ सुविधा रही भैया।
आपका कुछ नुकसान होता रहा?
हाँ नुकसान का होत रहा है भैया।
खेती वगैरह का कुछ है?
अरे कुछ नहीं कुछ ना बच्चा।
हम्म। हम्म।
हाँ।
आ,
तो देख रहे हैं जो जड़ें इसकी सूख गई हैं बड़हर की। इस पे हम लोग लंच में बैठते थे तो मौज मस्ती करते थे यहाँ आके। इधर साफ़ सुथरा था। पेड़ में
और जो सामने जो दिख रहा है इधर साइड ही स्कूल चलता था।
नहीं, पूरा साफ़ था यहाँ, पूरा चलता था। अब तो जंगल हो गया यहाँ पे, एकदम पूरा साफ़ सुथरा था। हम लोग यहाँ लंच में बैठते थे। इस पेड़, जो पेड़ दिख रहा है, ये जड़ जड़ उसकी दिख रही है, इसमें जड़ पे हम लोग बैठते थे लंच में।
और इसके सामने जो इधर साइड में है यहाँ भी मतलब आ, कोई पेड़ हुआ करता था ना, जो झाड़ी वगैरह देख रहे हैं, यहाँ भी आम वगैरह का कुछ पेड़ था, महुआ आम कुछ भी?
हाँ, यहाँ आम था, एक बहरिया नाम का पेड़ था, <laughs> आम था।
राहुल राहुल कहता हो तो हम लोग उसे आम वाम तोड़ते थे लंच में आके। तो बहुत मौज मस्ती हुआ करती थी इसमें।
देखिए राहुल जी भी आ गए हैं, अब इनसे कुछ हम जानकारी लेंगे। तो अब बताइए आप यहाँ पर जो मतलब पेड़ था वो कैसे गायब हो गया, क्या हुआ है?
जी। जी यहाँ पानी की कमी से ना ये पेड़ सूख गया है आम का पेड़ था। तो यहाँ बहुत अच्छा आम मतलब होता था यहाँ बड़े बड़े आम होते थे। जैसे कि यहाँ पहले बच्चे ना बहुत नुकसान करते थे। एक भी आम बचता नहीं था सब तोड़ के खा जाते थे। और अरे यहाँ मतलब बच्चे बहुत बदमाशी करते थे।
तो मित्रों चलते हैं अब इधर साइड से ही सर लोग आते थे, जो आप रास्ता देख रहे हैं ढर्रा ऐसे ही पहले भी था। इसमें थोड़ा सा अंतर क्या था कि इधर साइड जो घास फूस देख रहे हैं ये सब कुछ बहुत कम था। और लगभग आप सब कुछ जान गए हैं। चलते चलते आपको एक बार फिर से बता दें, इस स्कूल का नाम था विंध्यवासिनी बाल विद्या मंदिर। सबसे पहले यहाँ जो प्रेयर होती थी, हे हंस वाहिनी ज्ञानदायिनी अम्ब विमल मतदे और गजाननं भूतगणादि सेवितं, ऐसा कुछ होता था। आप लोगों को याद होगा तो कमेंट करके बताइएगा किसको किसको याद है। तो बहुत सारा अच्छा माहौल था यहाँ पर फ़िलहाल, लेकिन वक्त और परिस्थितियों के साथ सब कुछ बदल चुका है। लोग अपने अपने बिजनेस और आजीविका के पालन के लिए काफ़ी अलग अलग कुछ प्रकार का संसाधन कर रहे हैं और कुछ और भी परिस्थितियाँ थी जिसके कारण यहाँ से स्कूल ख़त्म हो चुका है। और अब जो है यहाँ के टीचर हर कोई अलग अलग स्कूल में पढ़ा रहा है। वो टीचर जो एक साथ बैठ कर के पढ़ाते थे और एक साथ रहते थे, अब वो हर एक टीचर अलग अलग स्कूल में हो चुके हैं, जिनके नाम है श्री नरेंद्र सिंह और मित्रों यहाँ पर और भी बहुत से टीचर थे, जैसे श्री विनोद कुमार, श्री हनुमान प्रसाद और भी सात आठ टीचर हुआ करते थे। और सबसे बड़ी विशेषता थी यहाँ पर जो कि राहुल आपको बताएंगे।
जी मैं आपको ये बताना चाहता था यहाँ हर साल हवन और रामायण का पाठ होता था रामायण होती थी यहाँ और प्रसाद वितरित किया जाता था और यहाँ मतलब यहाँ वातावरण शुद्धि के लिए हर हर साल हवन किया जाता था। सब मतलब हर बच्चे हवन करते थे।
और जो हाँ जो गांव के लोग थे वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर सहयोग करते थे और बहुत अच्छे से सब कुछ चल रहा था। फ़िलहाल जो भी है हमने आपको कुछ यादें शेयर की, आप कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा आपको। ये जो बारिश के टाइम में गड्ढा गुड्ढा बह जाता है, इसको सर फावड़ा वगैरह मंगवा करके इसको जब स्कूल खुलता था जुलाई में तो ये सब बराबर करवाते थे, उसके बाद फिर से चलता था कार्य। और अब यहाँ पर कुछ मुर्गी पालन वगैरह खोल दिया गया है क्योंकि जगह यहाँ पर खाली हो चुकी है, सब कुछ बंद हो चुका है। और भी फ़िलहाल लगभग बहुत कुछ बदल चुका है। यहाँ पर एक नल हुआ करता था इधर साइड में जो कि अब लगभग ख़राब हो गया, ख़त्म हो चुका है। और यहाँ पर एक जो आप नीचे साइड जगह देख रहे हैं, यहाँ पर एक बड़हर का पेड़ था जो कि काफ़ी मोटा था। और जो आप यहाँ पर देख रहे हैं महुआ का पेड़, इससे काफ़ी मोटा था, लेकिन अब वो भी ख़त्म हो चुका है। बहुत सारे पेड़ ख़त्म हो चुके हैं। लेकिन इसमें चलते चलते हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप लोग भी कुछ ना कुछ पेड़ अवश्य लगाएं, क्योंकि ये इतने भारी भरकम जो पेड़ तैयार होते हैं लगभग सौ साल बाद होते हैं, नहीं तो पचासों साल तो लग ही जाते हैं। तो अगर आप कुछ ऐसा नहीं करेंगे तो आने वाले दिनों में ऑक्सीजन की काफ़ी समस्या होने वाली है, क्योंकि वाहनों और बढ़ती फैक्ट्रियों के मद्देनज़र जो है वो पर्यावरण काफ़ी हद तक प्रदूषित हो गया है। यहाँ तक कि आप जानते होंगे सूर्य की जो अल्ट्रावायलेट किरणें होती हैं वह भी लगभग धरती तक काफ़ी मतलब कुछ हद तक पहुँच रही हैं इस टाइम पर, जो कि काफ़ी नुकसानदायक होती हैं, यूवी किरणें जिन्हें बोलते हैं, है ना। तो उनको रोकने का एक ही तरीका है कि आप लोग पेड़ अवश्य लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा प्राकृतिक संसाधनों को बचाएं, जैसे पानी, पेड़, बिजली और भी अन्य चीज़ें। आप जानते होंगे कि बिजली वगैरह कुछ लोग काफ़ी बर्बाद करते हैं, जैसे कूलर पंखा ऐसे चला दिए बिना किसी मतलब के भी चल रहा है। और इसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ें हैं, जैसे कहीं पर पानी बह रहा है तो आपकी ज़िम्मेदारी होती है उसको रोकना। ये सब अगर आप करेंगे तो बहुत अच्छी बात है और करना भी चाहिए। नहीं करेंगे तो आने वाले दिनों में बहुत हालात ख़राब होने वाले हैं, क्योंकि 24 घंटा एसी में नहीं बीतने वाला है। आपको ज़िंदगी जीने के लिए बाहर तो निकलना पड़ेगा। और 2050 तक जो है धरती का टेम्परेचर 2-4 डिग्री और बढ़ने की उम्मीद है। आप देखते होंगे जो मई जून का महीना आता है कितना ज़्यादा गर्मी होती है, उस टाइम पर बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये नियंत्रण करने का एक ही तरीका है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ होने चाहिए। चलते हैं फिलहाल, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को। कमेंट करके बताइएगा कैसे लगा आपको ये वीडियो। Thank you.